cricket का सबसे तेज फॉर्मेट T10 के match अब वापस आ गए हैं। Abu Dhabi T10 League के match आज से शुरू होने जा रहे हैं। cricket प्रेमियों का ध्यान अब यूएई की ओर बढ़ गया है। नमस्कार दोस्तों, CBTF ARNAV YouTube channel पर आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। Abu Dhabi T10 League 2023 का फर्स्ट match न्यूयॉर्क स्ट्राइकर्स और डेक्कन ग्लैडिएटर्स के बीच दिनांक the 28 of November 2023 at 7:30 PM को शेख जायद स्टेडियम, अबू धाबी पर खेला जाने वाला है। आज के वीडियो में पावर प्ले स्कोर, टॉस, पहली पारी का क्या स्कोर रहेगा, आज के match में कौन बाजी मारेगा, ये सारी जानकारी दी जा रही है। Abu Dhabi T10 League सबसे ज्यादा देखे जाने वाली 10 ओवर के मैचों की प्रतियोगिता है। इसका खास आकर्षण है वो दुनिया भर के सुपरस्टार जैसे कीरोन पोलार्ड, मोहम्मद आमिर, सुनील नरेन, निकी पूरन। इस लीग में आठ टीमें जो अगले 12 दिनों 10 ओवरों के match आपस में खेलेगी, जिसका पहला match पिछले संस्करण की दो फाइनलिस्ट टीम डेक्कन ग्लेडिएटर्स और न्यूयॉर्क स्ट्राइकर्स के बीच आज होने जा रहा है। एक बार फिर शेख जायद cricket स्टेडियम में टकराएंगे Abu Dhabi T10 League के इस नए अध्याय की शुरुआत करने के लिए। अगर न्यूयॉर्क स्ट्राइकर्स की टीम पहले बल्लेबाजी करती है, पहली पारी में पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम चार ओवर के पावरप्ले में शेख जायद स्टेडियम, अबू धाबी मैदान की पिच और पूर्व के मैचों में खिलाड़ियों के प्रदर्शन के आधार पर बयालीस टू फिफ्टी वन के बीच स्कोर कर सकती है। दूसरी ओर 10 ओवर की पहली पारी में लंबी पारी में स्कोर 98 टू 122 के बीच हो सकता है। डेक्कन ग्लेडिएटर्स ने दो बार लगातार खिताब जीते हैं और तीसरी जीतने के लिए बिल्कुल तैयार दिख रहे हैं। न्यूयॉर्क स्ट्राइकर्स पिछली बार थोड़े कमजोर रहे, लेकिन इस बार अपने पिछले सीजन के हार का बदला लेना चाहते हैं। न्यूयॉर्क टीम के पास धाकड़ अफगान ओपनर गुरबाज और कुसल परेरा है जो बल्लेबाजी के लिए तैयार हैं। कप्तान Pollard, hard hitting allrounder Odean Smith और सुनील नरेन, एक पुराने चालक स्पिनर जो अपने विरोधियों को उल्लू बनाने के लिए जाना जाता है, उनके साथ हैं आसिफ अली, निरोशन डिकवेला और मोहम्मद आमिर जैसे मजबूत एशियाई खिलाड़ी जो पारी की शुरुआत में तेज गेंदबाजों की तरह काम करते हैं। और वो सब इस छठे सीजन के फाइनल के दोहराव के लिए पूरी तरह तैयार हैं। अब हम भारत के नंबर वन cricket match tipper द्वारा बताए गए आज के मेगा जैकपॉट cricket match की भविष्यवाणी पर आते हैं कि aajka match kaun jitega। डेक्कन ग्लेडिएटर्स ने पिछली बार न्यूयॉर्क स्ट्राइकर्स को सैंतीस रनों से हराकर खिताब को आसानी से जीत लिया था।
और अब वो अपने विरोधियों पर हावी होने के लिए तैयार हैं। ग्लेडिएटर्स के पास स्क्वाड में काफ़ी मारक क्षमता है, जिसमें युवा और अनुभव का सही मिश्रण है। उनके पास सुरेश रैना, डेविड विसे, जो पिछले फाइनल में 18 गेंद 43 का तूफानी पारी खेला था, वो ओपनिंग match में उपलब्ध नहीं होंगे और ये एक चिंता का विषय हो सकता है। लेकिन ग्लेडिएटर्स के पास बेंच पर अच्छे रिप्लेसमेंट हैं। Our today match report is New York Strikers. Our match prediction is New York Strikers यह match जीतेगी। जब दोनों टीमें इस खतरनाक निर्णायक में उतरेगी तो देखने लायक यह match होगा कि बल्लेबाजों, गेंदबाजों और रणनीतियां कैसे सामने आती हैं। आप भी कमेंट करके अवश्य बताएं कि आज का match कौन जीतेगा। टॉम कोहलर कैडमोर और निकी पीको से आज अच्छे प्रदर्शन का अनुमान है। Trent Boult, Luke Wood, England के बाएं हाथ के तेज गेंदबाज और इमाद वसीम, पाकिस्तान के चालाक ऑलराउंडर, ये सब तैयार हैं शुरुआती एकादश में शामिल होने के लिए। हमारी 100% match भविष्यवाणी के अनुसार इस match में toss prediction, toss New York Strikers toss जीतेगी। टॉस की कोई रिपोर्ट या विश्लेषण नहीं होता है, बस एक अनुमान है। वीडियो को पूरा देखें, लाइक करें, कमेंट करें। Watch full video, please like and comments also.